नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है उज्जवल और आप देख रहे हैं MyPathshala. आज की क्लास में हम time & work के अपने सीरीज को और आगे बढ़ाएंगे और आज मैं दो छोटे कंसेप्ट पढ़ाने वाला हूँ, दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं। अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए। हर रोज़ मेरी मैथ्स की वीडियोज आ रही है और लगभग लगभग हम सारे चैप्टर वन बाई वन कर कर जीरो से स्टार्ट करके उसके सबसे डिफिकल्ट लेवल को टाइप वाइज समझ रहे हैं। अगर आप एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये सीरीज जो है अगर सीक्वेंस में देखोगे तो आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। अगर ये लेक्चर पसंद आ रहा हो तो लाइक का बटन हिट कीजिएगा, कोई सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। तो चलो बगैर देर किए हुए आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। और आज की क्लास में दो कंसेप्ट सीखने वाले हैं और इन कंसेप्ट का नाम दिया है हम लोगों ने shifting in time and work, ठीक है ना। और दूसरा एक फॉर्मूला लर्न करना है T is equal to under root X Y. मतलब ये दोनों टाइप ऐसे हैं जिनको अगर आप सही से समझ गए तो क्वेश्चन बहुत मजाक के होते हैं, और अगर इनकी बेसिक्स को आप नहीं समझे तो कभी भी ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, आप इन्हें कर नहीं पाओगे। अच्छा, जो चीज़ हम अभी तक पढ़ते हुए चले आ रहे हैं उन्हीं का इस्तेमाल करके हमें आगे के क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर कोई नया बच्चा है तो इस वीडियो को डायरेक्टली देखने के बजाय अगर सीक्वेंस में देखेगा तो उसे ज़्यादा मतलब लाभ मिलेगा इस पूरे सेशन का। तो चलो हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे ही चलते हैं और क्वेश्चन से ही इस कंसेप्ट को सीखते हैं कि आज किस वैरायटी के क्वेश्चन को अपन टैकल करने वाले हैं। जैसे कि इस तरीके का क्वेश्चन आता है, ए ने एक काम शुरू किया और दो दिनों तक काम करने के बाद चला गया, फिर बी ने शेष कार्य को नौ दिनों में पूरा कर लिया। यदि ए तीन दिनों तक कार्य करने के बाद कार्य छोड़ देता तो बी शेष कार्य को छः दिनों में पूरा कर लेता। उनमें से प्रत्येक अकेले कार्य करते हुए पूरे कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? इसके ऑप्शन सही नहीं दिए हुए हैं, या देखेंगे जहां तक मेरे को अंदाजा है इसके ऑप्शन सही नहीं है, पर क्वेश्चन तो सही है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं ना, तो जो आपने अभी तक बेसिक्स लर्न किए हैं ना उन्हीं के बेसिस पे इन क्वेश्चन को टैकल करते हैं। मैं पहला क्वेश्चन बहुत प्यार से धीरे से समझाऊंगा, दूसरा क्वेश्चन आप देखना आप सेकंड्स में कर ले जाओगे। पहला क्वेश्चन है, ए ने एक काम शुरू किया और दो दिनों तक काम करने के बाद चला गया। अब इस चीज को समझो, जैसे केस वन दिया हुआ है, पहला केस दिया हुआ, समझ लो फिर आराम से कर लेंगे। ए ने दो दिन तक काम किया और उसके बाद चला गया, फिर बी ने शेष कार्य को नौ दिन में किया। बी ने कितने दिन तक किया? बी ने नौ दिन तक काम किया। ये केस वन था। केस दूसरा क्या है? केस दूसरा क्या है? केस दूसरा है, ए ने तीन दिन तक काम किया और फिर बी ने कितने दिन तक काम किया? छह दिन तक काम किया। ए ने तीन दिन तक काम किया और बी ने शेष काम को छह दिन में कंप्लीट करके पूरा कर दिया। अच्छा, जब इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो एक बात आपको समझना है, चाहे केस वन हो चाहे केस टू हो, काम तो आपका फिक्स है, मतलब टोटल जो वर्क है वो तो आपका फिक्स है, टोटल जो वर्क है वो फिक्स है।
तो इस तरीके के क्वेश्चन को करने के लिए किस तरीके का अप्रोच देते हैं, इसके लिए आपको क्या करना होगा, ए की एफिशिएंसी माननी होगी और बी की एफिशिएंसी माननी होगी। ए की एफिशिएंसी आप ए मान लो, बी की एफिशिएंसी आप बी मान लो। और एफिशिएंसी होता क्या है, एक दिन में किया गया काम। तो ए की एफिशिएंसी मैंने ए मान ली, बी की एफिशिएंसी मैंने जो है बी मान ली। तो पहले केस में अगर आप देखोगे तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, भाई इसकी एफिशिएंसी ए है, ये दो दिन तक काम कर रहा है तो कितना काम करेगा, टू ए काम करेगा। इसकी एफिशिएंसी बी हमने मान ली और नौ दिन तक काम कर रहा है तो कितना काम करेगा, नौ बी काम करेगा। दूसरे केस में क्या होगा, इसकी एफिशिएंसी ए है तो ये थ्री ए काम करेगा, इसकी एफिशिएंसी बी है तो ये सिक्स बी काम करेगा। यही टोटल काम है, ये दोनों काम बराबर होने चाहिए, ये दोनों काम बराबर होने चाहिए, बराबर कर दो। तो two A plus nine B is equal to three A plus six B, three A plus six B. अगर आप ए और बी को एक साइड में लेके जाओगे तो इधर बचेगा ए और इधर बचेगा थ्री बी। ए और बी आपने क्या माना है, एफिशिएंसी, तो यहां से निकालोगे ए बाई बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री अपॉन वन। मतलब आपको एफिशिएंसी का रेशियो पता चल गया। क्या पता चल गया, एफिशिएंसी का रेशियो पता चल गया कि ए की एफिशिएंसी थ्री है तो बी की वन है। इसी पैरामीटर को सच मानते हुए आप एक काम करो, टोटल वर्क निकाल लो। टोटल वर्क जो फिक्स है निकालोगे कैसे आएगा, चाहे इससे निकाल लो चाहे इससे निकाल लो। ए की वैल्यू आप तीन रख दो, बी की वैल्यू वन रख दो, तो तीन दूनी छः प्लस नौ, मतलब टोटल जो वर्क है वो कितना आ गया, फिफ्टीन। आपको ए की एफिशिएंसी पता है, ए की एफिशिएंसी आपने तीन ले ली और बी की एफिशिएंसी आपने वन ले ली, टोटल वर्क पता चल गया आपको पंद्रह है। तो अगर मैं बोलूं कि ए कितना दिन लेगा, ए कितना देगा, तो पंद्रह टोटल वर्क है, इसकी एफिशिएंसी तीन है तो कितना दिन लेगा, फाइव डेज लेगा। और इसी तरीके से बी की बात करूं, टोटल वर्क फिफ्टीन है, इसकी एफिशिएंसी वन है तो कितना दिन लेगा, फिफ्टीन डेज लेगा, फिफ्टीन डेज लेगा। तो ये जो पहला ऑप्शन है पाँच दस, इसकी जगह क्या होना चाहिए, पाँच पंद्रह, तब जाके ऑप्शन सही होता। तो ये इतना ही सिंपल, इतना ही आसान क्वेश्चन है। चलो एक सामने आपके और बढ़िया सा बेहतरीन सा क्वेश्चन रखता हूँ और इस क्वेश्चन को आप खुद ही सॉल्व करो, देखो कुछ सेकंड में ही कर लोगे। ए ने एक काम शुरू किया और चार दिनों तक काम करने के बाद चला गया, फिर बी को बुलाया गया और उसने काम को अट्ठारह दिनों में पूरा किया। तो अगर ए की एफिशिएंसी जो है, ए की एफिशिएंसी अगर हमने ए मान ली तो पहले केस में उसने कितना काम किया, चार ए काम किया। बी ने कितना काम किया, अगर बी की एफिशिएंसी बी मान ले तो अट्ठारह बी। यही टोटल वर्क होगा पहले केस में। और दूसरे केस में क्या होगा, यदि ए छह दिनों तक काम करता तो सिक्स ए काम कर लेता, क्योंकि एफिशिएंसी हमने ए की ए बी की बी मानी है। और बारह दिन तक बी काम करता, बारह दिन तक बी काम करता। तो पहले केस में एफिशिएंसी जो है, पहले केस में एफिशिएंसी जो है ए और बी के साथ जब हमने टोटल वर्क निकाला और दूसरे केस में जो टोटल वर्क निकाला, दोनों टोटल वर्क बराबर होने चाहिए, क्योंकि काम तो जो है वो वही काम पहले केस में भी हो रहा है, वही काम दूसरे केस में भी हो रहा है। यहाँ से हम ए और बी के बीच में, उनकी एफिशिएंसी के बीच में रेशियो निकाल सकते हैं। चार ए इधर से जाएगा तो दो ए बचेगा और छः बी बारह बी इधर से आएगा तो सिक्स बी बचेगा, अट्ठारह बी में से कटेगा। तो यहाँ से अगर मैं देखूं ए अपॉन बी का जब रेशियो निकालोगे तो थ्री रेशियो वन हो जाएगा, दो कट जाएगा और ये हो जाएगा तीन। तो जब बी इधर जाएगा तो थ्री रेशियो वन हो जाएगा।
अब अगर मैं टोटल वर्क निकालूं, टोटल वर्क निकालूं तो टोटल वर्क या तो आप इधर रख के निकाल लो चाहे इधर निकल रख के निकाल लो, बात बराबर ही आना चाहिए। ए की इफिशियंसी तीन हमने ली है, बी की इफिशियंसी वन रेशियो निकाली है तो ये हमने निकाल ली, तो चार तीन बारह प्लस अट्ठारह, तो टोटल काम कितना हो गया तीस। अब ए द्वारा काम किया गया जो निकालना है वो निकाल लो। ए का जो डेज आएगा, ए का जो डेज आएगा वो total work divided by efficiency, efficiency कितने निकाले तीन, तो ए को कितने समय लगेगा दस दिन लगेगा। इसी तरीके से अगर डेज की बात करें बी के विषय में तो टोटल वर्क हमारा तीस ही है और इसकी इफिशियंसी कितनी वन है, तो हमारी वैल्यू कितनी आ गई थर्टी डेज। तो जो भी ऑप्शन हमारा टेन और थर्टी का होगा वही करेक्ट होगा, जो कि ऑप्शन ए है। इतना ही आसान क्वेश्चन है, इतना ही आसान क्वेश्चन है। इस तरीके के जब एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और ये तरीका नहीं पता है और ये बेस नहीं पता है आपको, तो क्वेश्चन करने में एग्जाम में बहुत दिक्कत होती है। इसका थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वर्जन देखिए, इसका थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वर्जन देखिए, इसका कॉम्प्लेक्स वर्जन भी आता है। अब ध्यान से देखिए कि ए 25% कार्य करता है और बी शेष कार्य करता है, तो दोनों श्रमिकों द्वारा लिया गया समय 20 दिन है। इसके पहले क्वेश्चन में क्या दिया जा रहा था? इसके पहले क्वेश्चन में यह दिया जा रहा है कि ए को कितने दिन लगे, बी को कितने दिन लगे, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं दिया जा रहा है, यहाँ ऐसा नहीं दिया जाए। यहाँ टोटल डेज पहले केस में दिया हुआ है और ध्यान से देखो टोटल डेज जो है दूसरे केस में दिया हुआ है। इसमें भी आप क्या काम करो, इफिशियंसी मान लो, ए की इफिशियंसी, ए की इफिशियंसी ए मान लो, बी की इफिशियंसी बी मान लो। तो मैं ये कहता हूं कि पहले केस में ए द्वारा लिया गया डेज निकाल सकते हो, टोटल काम आप अगर वन मान रहे हो तो ए जो करता है वो एक बटा चार काम करता है टोटल काम का, और बी जो करता है तीन बटा चार काम करता है, करता है ना। या आप इसको ऐसे ले लो, टोटल जो वर्क है, टोटल वर्क है वो चार यूनिट मान लो, तो जो ए करेगा वो एक यूनिट करेगा और जो बी करेगा वो तीन यूनिट करेगा। ये हमने सुविधा के लिए माना है, आप कुछ भी मान सकते हो। ए की इफिशियंसी हमने ए ले ली, बी की इफिशियंसी बी ले ली, तो ए जो है कितना काम कर रहा है, एक काम कर रहा है, और इसका जो इफिशियंसी है वो ए है, तो नंबर ऑफ डेज ए द्वारा लिया गया कितना हो जाएगा, उसके द्वारा किया गया काम एक यूनिट डिवाइडेड बाई जो है उसकी इफिशियंसी, ये हो जाएगा नंबर ऑफ डेज। और फिर अगर हम बी की निकालें तो बी तीन यूनिट काम कर रहा है, उसकी इफिशियंसी बी है, तो कितना डेज लेगा, थ्री बाई बी, और ये दिया हुआ क्वेश्चन में किसके बराबर है, बीस के बराबर है। दूसरा केस ध्यान से देखिए, दूसरे केस में क्या हो रहा है, यदि बी पच्चीस परसेंट करता है, अब बीस अगर पच्चीस परसेंट करेगा तो मतलब बी एक यूनिट काम करेगा दूसरे केस में, इसकी इफिशियंसी बी है, और ए जो है तीन काम करेगा तो उसकी इफिशियंसी ए है, और ये कितना समय ले रहा है ये ध्यान से देखोगे तो तीस दिन ले रहा है। अब आपको देखो क्या निकालना है, अकेले बी द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए, अकेले बी द्वारा समय, अ, लिया गया समय ज्ञात कीजिए, तो आप ए एलिमिनेट कर दो इसमें से, इसमें से तीन का मल्टीप्लाई करो और घटा दो। जैसे तीन का मल्टीप्लाई करके घटाओगे तो ध्यान से देखना क्या क्या होगा, ये वाला सेक्शन कट जाएगा, ये तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, नाइन अपॉन बी में से वन अपॉन बी घटाओगे तो कितना हो जाएगा, एट अपॉन बी हो जाएगा ना, एट अपॉन बी। इधर गुणा करोगे बीस तेईस साठ में से तीस घटाओगे तो तीस बचेगा, बचेगा ना। और अगर बीस की इफिशियंसी अगर यहां से निकालो तो एट बाई थर्टी हो जाएगा, एट बाई थर्टी हो जाएगा, या यूं कह लो कि चार बटा पंद्रह हो जाएगा।
चार बटा पंद्रह हो जाएगा। आपको अकेले बी द्वारा लिया गया समय ज्ञात करना है। तो अगर मैं ये बोलूं, ध्यान से देखो, ये इफिशियंसी आया है और ये है चार बटे पंद्रह, बी है इफिशियंसी आया चार बटा पंद्रह। आप ध्यान से देखो कि बी जो है तीन यूनिट काम कर रहा था, ए एक यूनिट काम कर रहा था। हमारा जो टोटल वर्क था, टोटल वर्क था वो भी चार था। तो अगर मैं इफिशियंसी निकालूं तो इफिशियंसी का फॉर्मूला क्या होता है? बी की अगर इफिशियंसी निकालूं तो इफिशियंसी का फॉर्मूला क्या होता है? ई बी, बी की इफिशियंसी निकालो तो total work divided by number of days, number of days. तो याद देखो यही तो आ रहा है चार बटा पंद्रह, मतलब नंबर ऑफ डेज कितना ले रहा है, पंद्रह दिन ले रहा है। ये रेशियो देख के आपको तुरंत जो है समझ जाना चाहिए था कि भाई बी का जो नंबर ऑफ डेज है वो पंद्रह लग रहा है। अब ए का भी नंबर ऑफ डेज निकाल सकते हो। ए का नंबर ऑफ डेज का मतलब ये होगा कि बी की एलिमिनेट कर दो, नीचे वाले में तीन का गुणा करके एलिमिनेट कर दो। तो आप ये प्रैक्टिस खुद कर लेना कि अगर ए का पूछा जाता है उसे कितना नंबर ऑफ डेज लग रहा है तो ए को कितना नंबर ऑफ डेज लग रहा है, समझ में आया? वो खुद कैलकुलेट कर लेना, होमवर्क है। चलो एक क्वेश्चन और है, सेम सिमिलर पैटर्न का क्वेश्चन है जो आपको लगाना है। यदि निश्चित मात्रा या कार्य का बीस परसेंट ए द्वारा और शेष अस्सी परसेंट बी द्वारा किया जाता है तो कार्य बीस दिनों में पूरा हो जाता है। यदि अस्सी परसेंट कार्य ए द्वारा और शेष बीस परसेंट बी द्वारा किया जाता है तो कार्य तीस दिन में पूरा हो जाता है। अकेले ए द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए। अब की आप टोटल वर्क क्या मानोगे? अब की आप टोटल वर्क टेन मान लो, ताकि बीस और अस्सी डिवाइड करना आसान हो। पहले एफिशिएंसी फिर से ए की ए और बी की बी मान लो। तो पहला केस क्या हो रहा है कि दो यूनिट काम बीस, दस का बीस परसेंट कितना हो जाएगा दो, तो टोटल वर्क आप टेन यूनिट मान लो। तो दो यूनिट काम कर रहा है, ए की एफिशिएंसी, तो कितना नंबर ऑफ डेज लेगा, टू बाई ए। इसी तरीके से अगर हम बी की बात करें, बी एटी परसेंट काम कर रहा है, मतलब आठ यूनिट काम कर रहा है, उसकी एफिशिएंसी बी मानी है, तो जो नंबर ऑफ डेज लेगा एट बाई बी, और ये किसके बराबर है, बीस के बराबर है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं दूसरे केस में, अब ये आठ यूनिट काम कर रहा है, एफिशिएंसी ए है तो नंबर ऑफ डेज लगेगा, दो है एफिशिएंसी बी है, ये नंबर ऑफ डेज लगेगा, और ये कितने में पूरा हो रहा है, थर्टी में पूरा हो रहा है, तीस दिनों में पूरा हो रहा है। अब आपको क्या काम करना है, बी को एलिमिनेट करना है, क्योंकि ए के विषय में जानकारी चाहिए, तो बी को एलिमिनेट कर दो। कैसे एलिमिनेट करोगे, इधर आठ है, इधर चार का गुणा कर दो, चार का गुणा कर सकते हैं ना बी एलिमिनेट करने के लिए। एट बाई बी है, टू बाई बी है, तो ये हो जाएगा चार दूनी आठ बाई बी, कट कटा जाएगा, कट कटा जाएगा। चलो एलिमिनेट करते हैं। तो आठ चौक बत्तीस माइनस दो, thirty divided by A, direct solve करने आता ना। देखो आठ चौक बत्तीस और बत्तीस में से दो घटाओगे तीस बटा ए, ये वाला सेक्शन कट जाएगा। इधर क्या बचेगा, चार तीन बारह, एक सौ बीस में से बीस घटाओगे कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा सौ। अगर ए की वैल्यू निकालोगे तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, thirty upon hundred, thirty upon hundred. अगर मैं इसी को कुछ इस रेशियो को ऐसे लिख दूं, ए को ये इफिशियंसी है, अगर इफिशियंसी को कुछ इस तरीके से लिख दूं, ये मैं लिख दूं दस गुणे तीन अपॉन सौ, तो कैसा लगेगा? बोलोगे सर सही लग रहा है, कुछ गड़बड़ बात नहीं है। फिर इसी को देखना कैसे ऊपर हम लिख सकते हैं, ए को दस अपॉन हंड्रेड बटा तीन, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, ये ऊपर चला जाता है। ये हमारा क्या हो गया, टोटल वर्क, ये हो गया हमारा टोटल वर्क। तो जो इफिशियंसी निकालते हो total work divided by number of days होता है। क्या होता है, नंबर ऑफ डेज होता है। तो ए को कितना नंबर ऑफ डेज लगेगा, हंड्रेड बाई थ्री। देखो किसी ऑप्शन में, ऑप्शन ए में है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। इतना ही प्यारा, इतना बढ़िया, इतना ही मस्त सवाल था। तो ये यहाँ से रेशियो देख के भी आपको ये आउटकम निकालने आना चाहिए। जब ये आउटकम निकालने आएगा तो आप मैथ्स को बहुत एंजॉय करोगे। इसके बाद आगे के जो क्वेश्चन है वो कुछ क्वेश्चन है T is equal to X Y फॉर्मूले पे। T is equal to X Y फॉर्मूले पे। अब ये T is equal to X Y क्या होता है, इसके लिए क्वेश्चन ही देखो यार। एक देखो इस तरीके का क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में और बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन होता है। जैसे दिया है कि ए और बी मिलकर एक काम को डी दिनों में पूरा करते हैं। ध्यान से देखना क्वेश्चन को। ए प्लस बी किसी काम को कितने दिन में पूरा करते हैं, डी दिनों में काम करते हैं। यदि ए अकेले काम करता तो वह डी प्लस एक्स दिनों में करता। अगर ए काम करता तो डी प्लस एक्स दिनों में करता। अगर बी काम करता तो डी प्लस वाई दिनों में काम करता। तो पूछ रहा है कि डी की वैल्यू एक्स वाई के टर्म में बताओ। तो डी की वैल्यू एक्स वाई के टर्म में बहुत आसानी से बता सकते हो। कैसे बता सकते हो? आपको पता है कि सबसे पहले हम इनका वो लेते हैं, एलसीएम लेते हैं। तो ये हो जाएगा D plus X into D plus Y, ये हो गया, ये हो गया टोटल वर्क। इसकी इफिशियंसी निकालोगे तो डी प्लस वाई हो जाएगा, इसकी इफिशियंसी निकालोगे तो डी प्लस एक्स हो जाएगा। और आपको पता है नंबर ऑफ डेज कैसे निकलता है, ये जो नंबर ऑफ डेज है ये डी बराबर किसके होगा, ये डी बराबर होगा टोटल वर्क डिवाइडेड बाई दोनों की इफिशियंसी का सम। अगर इनकी इफिशियंसी का सम निकालोगे तो two D plus X plus Y हो जाएगा। तो ये डी किसके बराबर होगा, ये होगा बराबर डी प्लस एक्स, ये टोटल वर्क हो गया, इंटू वाई जो हमने माना है, upon two D plus X plus Y. इसको अगर सॉल्व करोगे थोड़ा सा, इसको अगर थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो हो जाएगा two D square plus D times X plus Y. इसको हमने इधर गुणा कर दिया। इसको सॉल्व करोगे तो डी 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 स्क्वायर हो गया, डी के साथ एक्स भी आएगा, डी के साथ वाई भी आ जाएगा, तो डी एक्स प्लस वाई और प्लस एक्स वाई। इतना गुणा भाग तो करने आता होगा आप लोगों को। अब यहाँ पे देखो डी एक्स प्लस वाई इधर इधर है, दोनों कट जगह कट गया, ये डी स्क्वायर इधर कटेगा तो बचेगा क्या, डी स्क्वायर बचेगा, और ये हो जाएगा एक्स वाई। तो डी इज इक्वल टू क्या होगा, अंडर रूट एक्स वाई। अब इस बात को, इस लैंग्वेज को अच्छे से समझ लेना, क्योंकि अगला चार पांच छह क्वेश्चन इसी पे बेस होने वाला है। T is equal to time is equal to under root X Y था। ये क्या कह रहा है, ये ये कह रहा है कि अगर दोनों मिलके जितने दिन में किसी काम को खत्म कर देते हैं उसके रेस्पेक्ट में अगर पूछा जाए कि ए एक्स ज्यादा लेता है, बी वाई दिन ज्यादा लेता है, तो ये डी की वैल्यू डायरेक्टली होती है under root X Y. D की वैल्यू होती है directly under root X Y. देखो ये क्वेश्चन कैसे आता है। एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ए और बी मिलकर एक काम को डी दिनों में कर लेते हैं। ए और बी किसी काम को डी दिन में कर लेते। और क्या बोल रहा है, यदि ए अकेले करे, ए अकेले करे तो ये कितना समय लेगा, डी प्लस एटीन लेगा। और बी अगर अकेले करे तो ए प्लस बी के कंपैरिजन में कितना दिन ज्यादा लेगा, ये लेगा आपका D plus eight days, D plus eight days. तो पूछा क्या जा रहा है, डी की वैल्यू बताओ। तो ये जो डी की वैल्यू होगी वो डायरेक्टली इसके और इसके अंडर रूट में गुणनफल के बराबर होगी। तो ये हो जाएगी आठ गुणे अट्ठारह। यही तो निकाला अभी कि डी प्लस एक्स हो डी प्लस वाई हो तो डी डायरेक्टली कितना के बराबर हो जाता है, अंडर रूट एक्स वाई के। यहां से निकालेंगे तो ये इधर हो जाएगा सोलह और नौ, मतलब चार गुणे तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार दूने तीन हो जाएगा, और ये हो जाएगा डी की वैल्यू बारह। डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बारह हो जाएगी। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखना। यदि ए और बी दोनों एक साथ कार्य करते हैं तो अकेले ए को कार्य को पूरा करने में आठ घंटे अधिक लगेंगे। अंग्रेजी में पढ़ते हैं यार। A alone would take eight hours more to complete the job than if both A and B work together. If B worked alone he took साढ़े चार घंटा more to complete the job than if A and B work together. What time would they take if both A and B worked together? Actually क्या पूछ रहा है सवाल में, यही दिया हुआ है कि अगर ए प्लस बी कोई काम करते और डी दिनों में करते तो ए जो काम करेगा ए प्लस बी के कंपैरिजन में कितना ज्यादा समय ले रहा है, पहले वाले केस में आठ घंटे ज्यादा ले रहा है, ये डी प्लस एट ले रहा है और जो बी ले रहा है वो साढ़े चार घंटे ले रहा है, ये हो गया नाइन बाई टू ले रहा है, नाइन बाई टू ले रहा है। तो अगर हमको डी की वैल्यू निकालनी है तो हमें क्या करना है, आठ गुणे नौ बटा दो करना है, अंडर रूट में निकालना है, दो चौका आठ और दो गुणे तीन, तो डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन दो छः। तो तीन दो छः जो डेज आ रहा है वो किसका आ रहा है, डी बोलो या ए प्लस बी द्वारा लिया गया दिन याद करो। तो जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी। इतना ही आसान, इतना ही प्यारा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखो जरा ध्यान से। ए कार्य को पूरा करने में बी से पांच दिन अधिक लेता है और सी से नौ दिन अधिक लेता है। ए और बी एक साथ उसी कार्य को सी के समान समय में कार्य कर सकते हैं, ए को करने में कितना दिन लगेगा। अब ये देखो लैंग्वेज खेला है, क्वेश्चन एकदम वही है, मतलब कुछ भी नहीं है, लेकिन क्वेश्चन कैसे खेला ध्यान से देखना। एक कार्य को पूरा करने में बी से पांच दिन अधिक लेता है, मैंने ए ले लिया, मैंने बी ले लिया और मैंने सी ले लिया। बोल रहा है कि जो ए है बी से कितना दिन ज्यादा लेता है, पांच दिन ज्यादा लेता है, और इससे कितना दिन ज्यादा लेता है, नौ दिन ज्यादा लेता है। और अगर मैं सी की बात मान लूं कि सी एक्स दिन लेता है, या मैं डी में खेल रहा हूं तो मैं ले लूं इसे डी, कि सी कितने दिनों में लेता है, डी दिनों में लेता है, तो ए कितने में होगा, ये इससे नौ दिन ज्यादा लेता है तो डी प्लस नाइन डेज लेगा। और जो बी होगा, बी कितना दिन लेगा भाई, इससे पांच दिन कम लेगा, अगर इधर की तरफ जाओगे तो माइनस फाइव लेगा, तो ये कितना हो जाएगा, डी प्लस फोर लेगा, डी प्लस फोर लेगा। एक लाइन और दी हुई है, वो बोल रहा है ये कि ए और बी एक साथ उसी कार्य को सी के समान समय में कर सकते।
ए सी जितना समय लेता है उतना ही समय क्या लेता है, ए प्लस बी लेता है। जितना समय सी लेता है किसी काम को करने में उतना ही समय ए प्लस बी लेता है। तो उन्होंने इस बार डायरेक्टली ये नहीं दिया कि ए प्लस बी डी दिन लेता है, उन्होंने ये दे दिया, एक नया वेरिएबल डाल दिया सी कंफ्यूज करने के लिए कि सी उतना ही दिन लेता है जितना ए प्लस बी लेता है। तो यहाँ आपको सी नहीं देखना पड़ेगा, ए प्लस बी देखना पड़ेगा। जैसे ए प्लस बी देखोगे तो आपको तुरंत फॉर्मूला याद आ जाएगा कि डी की जो वैल्यू होगी under root four into nine होगी, फोर इंटू नाइन होगी, और फोर इंटू नाइन का मतलब डी की वैल्यू आपने निकाल लिया सिक्स डेज लेगी। तो अगर आपको बताना सी कितने दिन लेगा तो छह दिन लेगा, या ए प्लस बी कंबाइंड कितने दिन लेगा तो वो छह दिन लेगा। लेकिन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ए कितने दिन लेगा, तो ए सी से या ए प्लस बी से नौ दिन ज्यादा लेगा तो नौ छह पंद्रह दिन लेगा। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसका थोड़ा और वेरिएशन देखो, और अच्छा क्वेश्चन देखो। एक कार्य को पूरा करने में बी से चौबीस दिन ज्यादा लेता है। ए किसी काम को करने में बी से चौबीस दिन ज्यादा लेता है, ध्यान से देखना। और देखो इसी में सी भी इंट्रोड्यूस किया गया, सी से बत्तीस दिन ज्यादा लेता है, इससे बत्तीस दिन ज्यादा लेता है। अगर सी का काम मैं अगर ले लूं कि ये डी दिनों में करता है, इसका मतलब है कि D plus thirty two days में ये करता है, और बी अगर देखूं तो इससे चौबीस कम लेगा, चौबीस कम लेगा, जैसे ही चौबीस कम लेगा मतलब डी प्लस एट डेज में लेगा। और एक स्टेटमेंट वो जारी किया गया है इसमें भी कॉमन कि ए, ए बी और सी अकेले इस कार्य को कितने दिनों में पूरा कर लेंगे, ये तो अलग हो गया। आ, जितना, हाँ सी उतना ही काम करता है जितना ए प्लस बी एक साथ काम करता है। बोला सी उतना ही काम करता है जितना ए प्लस बी एक साथ काम करता है, तो जो सी का काम है वो ए प्लस बी के काम के बराबर है। तो फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, डी की वैल्यू यहां से निकाल लेंगे। अगर डी की वैल्यू यहां से निकालें तो बत्तीस अंडर रूट इंटू आठ, थर्टी टू इंटू एट, ये हो गया आपका सोलह, कितना हो गया, डी हो गया सोलह। अब पूछ रहा है कि ये बताओ कि ए बी और सी अकेले इस काम को कितने दिनों में पूरा करते हैं, सबका अलग अलग बताना है, अलग अलग बताना है तो ऑप्शन ये गलत दिया हुआ है, ऑप्शन तीनों का देना चाहिए था, ठीक है ना। तो सोलह डेज जो लेगा वो क्या लेगा, वो सी लेगा, लेकिन ए कितना लेगा, ए लेगा सोलह, यहां जोड़ोगे तो यहां हो जाएगा अड़तालीस डेज लेगा, ए अड़तालीस डेज लेगा। इसमें अगर सोलह जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस डेज लेगा। तो जो करेक्ट ऑप्शन आएगा वो आएगा अड़तालीस, चौबीस एंड सोलह। ये हो जाएगा ए का नंबर ऑफ डेज, ये बी का हो जाएगा, ये सी का हो जाएगा। समझ में आया? ये सिर्फ लैंग्वेज में घुमाया गया है और क्वेश्चन में कोई बात नहीं थी। अब एक क्वेश्चन और है जो सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन है लैंग्वेज वाइज, मतलब कुछ भी वेरिएशन नहीं है पर ये लैंग्वेज वाइज क्वेश्चन डिफिकल्ट है। कैसे, जरा ध्यान से देखना। एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ A plus B plus C से छह घंटे अधिक लेता है। हम ए की बात करेंगे, हम बी की बात करेंगे, हम सी की बात करेंगे, साथ में हम A plus B plus C की बात करेंगे। क्वेश्चन ध्यान से समझना, सिर्फ लैंग्वेज का खेल है। ए एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ A plus B plus C से छह घंटे ज्यादा लेता है। ये छह घंटे ज्यादा लेता है किससे, A plus B plus C से। तो मान लेते हैं हम एक्स डेज लेता है, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस सिक्स डेज लेगा, यही लेगा ना।
एक्स प्लस सिक्स डेज लेगा। बी एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ A plus B plus C से एक घंटा ज्यादा लेता है, मतलब ये एक्स प्लस वन डेज लेगा। सी एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ A plus B plus C से दो गुना लेता है समय, मतलब ये एक्स है तो ये टू एक्स लेगा। अब जो मैं बात आपसे कहना चाहूं, कहना चाहूंगा वो ये कहना चाहूंगा, जरा इस चीज को ध्यान से देखिएगा, इसको ध्यान से देखिएगा और थोड़ा सा ब्रेन इस्तेमाल कीजिए, ज्यादा नहीं, थोड़ा ब्रेन इस्तेमाल कीजिए इस चीज को। अगर मैं ये बोलूं कि A plus B plus C X दिनों में किसी काम को कंप्लीट करता है और सी टू एक्स दिनों में काम करता है, टू एक्स दिनों में काम कंप्लीट कर लेता है, इसका मतलब ये हुआ कि ए प्लस बी द्वारा किया गया जो नंबर ऑफ लिया गया डेज है वो सी के नंबर ऑफ डेज के बराबर है। जैसे इसको ऐसे समझो कि जो सी नंबर ऑफ डेज लेगा और ए प्लस बी जो नंबर ऑफ डेज लेगा, अगर वो समान लेगा, अगर वो समान लेगा तभी ऐसा होगा कि जो सी होगा A plus B plus C के दो गुने डेज के बराबर आएगा। तो A plus B, A plus B जो नंबर ऑफ डेज लेगा, ए प्लस बी जो नंबर ऑफ डेज लेगा, ए प्लस बी जो नंबर ऑफ डेज लेगा, उतना ही नंबर ऑफ डेज कौन लेगा, नंबर ऑफ डेज लेगा सी। तभी ये कंडीशन आएगी कि ए प्लस बी अगर एक्स डेज ले रखा है, A plus B plus C अगर एक्स डेज ले रखा है तो सी टू एक्स डेज लेगा। ये तभी पॉसिबल हो पाएगा कि सी एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ A plus B plus C से दो गुना समय लेता है, तभी ऐसा हो पाएगा कि A plus B plus C अगर एक्स डेज में काम करता है तो सी टू एक्स डेज में वो काम को कर पाएगा। तो मैं एक बात बोलूं कि सी का जो नंबर ऑफ डेज है वो किसके बराबर होगा, सी का जो नंबर ऑफ डेज है वो ए प्लस बी के नंबर ऑफ डेज के बराबर होगा। यही यहां पे सिर्फ समझने वाली बात थी क्वेश्चन को क्रैक करने के लिए। ये बात जितनी आसानी से समझ में आ जाएगी उतना ही आसानी से आप क्वेश्चन को क्रैक कर लोगे। अब इसके लिए आपको वैल्यू पुट करके देखना है तो वैल्यू पुट करके भी दे सकते हो। अगर मैं ये कहूं कि सी दो यूनिट काम करता है एक दिन में, इसका मतलब ए प्लस बी भी दो यूनिट काम करेगा। यूनिट में नहीं, नंबर ऑफ डेज में लेते हैं कि अगर ए प्लस बी दो दिन लेता है तो सी भी कितना दिन लेगा, दो दिन लेगा। तो A plus B plus C कितने दिन लेंगे, A plus B plus C कितने दिन लेंगे, तो A plus B plus C अगर कंबाइंड फॉर्म में काम करेंगे, अगर हम टोटल चार यूनिट काम मान लें, कितना, एक बार इसको अलग से समझाता हूं मैं आपको। हमने क्या माना, देखो ध्यान से देखो कि ए प्लस बी हमने मान लिया कितना, दो, दो डेज लेता है, तो सी भी कितना लेगा, दो डेज लेगा। अब इन दोनों का अगर मैं एलसीएम निकाल लूं तो दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसकी इफिशियंसी कितनी हो जाएगी, दो, सॉरी ध्यान से देखना, रुकना, ये दो दो ले लिया, एलसीएम कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो ए प्लस बी की इफिशियंसी वन आ जाएगी, इसकी इफिशियंसी वन आ जाएगी। जब हम A plus B plus C की इफिशियंसी देखेंगे, A plus B plus C की इफिशियंसी देखेंगे, ध्यान से देखना, तो ये क्या हो जाएगा, दो। और A plus B plus C का नंबर ऑफ डेज अगर निकाले, A plus B plus C का नंबर ऑफ डेज निकालो तो दो अपॉन दो कितना हो जाएगा, वन। कितना हो जाएगा, वन। यही बात है ना, अगर ये टू एक्स डेज ले रहा है और A plus B two x days लेगा तो A plus B plus C कितना डेज लेगा, एक्स डेज लेगा। ये जो बात दी गई है इससे हमें ये निकालना पड़ता है कि सी अगर टू एक्स डेज ले रहा है कंप्लीट करने में, ए प्लस बी भी टू एक्स डेज लेगा, तभी A plus B plus C x days लेगा। ये तभी संभव है, अदरवाइज संभव ही नहीं होगा। ये लाइन उन्होंने डायरेक्टली नहीं दी हुई है, ये लाइन उन्होंने डायरेक्टली नहीं दी हुई है, तो इससे हमें ये निकालना पड़ेगा कि जो सी द्वारा लिया गया समय है वो ए प्लस बी द्वारा जो लिया गया समय है वो बराबर है। जैसे ही ये बात हम निकाल पाएंगे वैसे ही हमारा क्वेश्चन क्रैक हो जाएगा। वैसे ही अभी जो हम अंडर रूट एक्स वाई वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं वो फॉर्मूला लगा पाएंगे। कैसे, हम इसको इसके रेस्पेक्ट में कर लेते हैं। इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू एक्स, हमने एक्स इसमें जोड़ दिया, ये टू एक्स हो गया, प्लस छह था, एक्स जोड़ा था तो एक्स घटा दो, घटा दिया हमने। इसमें भी क्या करो, एक्स जोड़ दो और वन माइनस एक्स घटा दो, हो गया, घट गया ना, टू एक्स कर लिया, टू एक्स कर लिया, टू एक्स कर लिया, टू एक्स हो गया। उससे हमें यह पता है कि अगर हम इसको डी के बराबर कर दें, इसके डी के बराबर कर दें तो ये डी हो गया, ये डी हो गया, तो ये जो बचा हुआ सेक्शन है ये डी की वैल्यू, जो टू एक्स की वैल्यू है, ये इसके अंडर रूट के बराबर होगी, सिक्स माइनस एक्स के और वन माइनस एक्स के बराबर होगी। जैसे बराबर होगी, अब आपके पास पता है कि अगर स्क्वायर करोगे, स्क्वायर करके क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी। तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं, फोर एक्स स्क्वायर मैंने स्क्वायर कर दिया, six minus x into one minus x. यहां से x की वैल्यू निकालोगे तो थ्री बाई टू आ जाएगी। सॉल्व कर लेना, x की वैल्यू निकालोगे तो थ्री बाई टू आ जाएगी। पूछा क्या गया है, ध्यान से देखना, a और b मिलाकर कार्य को कितने दिनों में पूरा कर लेंगे। A और b का जो नंबर ऑफ डेज है वो c के डेज के बराबर है। C कितना डेज ले रहा है, टू एक्स डेज ले रहा है, तो x a plus B कितना डेज लेगा, ये भी टू एक्स डेज ही तो लेगा, यही तो बात हम डिस्कस कर रहे थे। और ये x की वैल्यू निकाल ली है थ्री बाई टू, तो टू एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू एक्स की वैल्यू फोर बाई थ्री, और यही हमको बताना था, फोर बाई थ्री आ जाएगी, क्योंकि यहां सारा का सारा आवर्स में दिया हुआ है तो डेज की जगह आपको आवर्स में टिक मारना पड़ेगा, तो ऑप्शन सी जो होगा आपका करेक्ट हो जाएगा। समझ में आई बात? सी ए सी द्वारा लिया गया समय ए प्लस बी द्वारा लिए गए समय के बराबर कैसे होगा, एक बार मैं फिर से समझा देता हूं। सी अगर टू एक्स डेज में कोई काम करता है और हमने क्या मान लिया दोनों का बराबर है, तो चलो निकाल लेते हैं। A plus B with two x days लेगा, इन दोनों का एलसीएम लेंगे कितना आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। इसकी इफिशियंसी निकालोगे तो वन आ जाएगी, इसकी इफिशियंसी निकालोगे तो वन आ जाएगी। अगर मैं A plus B plus C के नंबर ऑफ डेज की बात करूं तो इफिशियंसी इसकी टू आ जाएगी। जैसे टू एक्स में टू का भाग दोगे तो A plus B plus C द्वारा लिया गया काम जो समय होगा वो एक्स आवर आ जाएगा, क्योंकि सब आवर्स में दिया हुआ है, या डेज दिया होता है तो डेज में आ जाता है। तो समझ में आया ये बात कि अगर A plus B plus C ने एक्स आवर या एक्स डेज लिया है, सी ने अकेले टू एक्स डेज लिया है, तो ए प्लस बी ने भी टू एक्स डेज लिया होगा। इस केस में सी का जो काम है, जो लिया गया, सी ने जो काम किया, जितना नंबर ऑफ डेज लिया, नंबर ऑफ आवर लिया, उतना ही A plus B number of hours लेगी। तो जब ये चीज यहाँ पे निकाल पाओगे तब ये फॉर्मूला लगा पाओगे, अगर जब ये चीज नहीं निकाल पाओगे तब ये फॉर्मूला लगा भी नहीं पाओगे। इन दोनों टाइप पे जिस तरीके के डेप्थ में क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर दिए। इससे ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन बनता नहीं, अगर इतना भी आपने सॉल्व कर लिया है जैसे मोर देन सफिशिएंट। मैं उम्मीद करता हूँ आज का कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा, और अगर समझने में दिक्कत हुई होगी तो एक बार वीडियो को रिपीट मार लीजिएगा, ठीक है ना। जब किसी वीडियो को दो तीन बार रिपीट करके देखते हो ना तो कई बार रिवाइज हो जाता है, उससे आपकी स्ट्रॉन्ग पकड़ हो जाती है कंसेप्ट पे। आज के लिए इतना ही, अगले लेक्चर में अगले कंसेप्ट में मिलेंगे।